आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
क्वेश्चन में दिए गए ऑप्शंस को देखकर हमें बताना है कि इनमें से कौन सा ऐसा सेट है जो टेक्सोनॉमिकली करेक्ट कॉम्बिनेशन में मैच किया गया है। टेक्सोनॉमिकली मतलब कि अगर हम अपनी बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन को देखते हैं तो इनमें से कौन सा सेट सही है, यानी सेम ग्रुप के अंदर इनमें से कौन से कौन से बिलोंग करते हैं। तो सबसे पहले अगर देखें, हमारा पहला ऑप्शन दिया हुआ है कटल फ़िश, जेली फ़िश और सिल्वर फ़िश। तो ये तीनों ही हालाँकि इनके नाम में फ़िश तो आ रहा है, लेकिन हमारे एनिमल किंगडम के अंडर यानी एनिमेलिया में डिफरेंट फाइला में प्लेस की जाती हैं। हमारी कटल फ़िश जो है ये एक मोलस्क होती है, मोलस्का फाइलम के अंडर आ जाएगी। फिर हमारी जो जेली फ़िश है ये होती है एक सीलेंट्रेट, इसको हम निडेरिया में डालते हैं। जबकि सिल्वर फ़िश का हम जानते ही हैं ये एक इंसेक्ट है, ऑर्थ्रोपोडा फाइलम में ये आ जाता है। तो ये तीनों ही अलग अलग फाइला के हो गए, इसीलिए टेक्सोनॉमिकली ये हमारा मैच सही नहीं होगा। फिर दिया हुआ है बैट, पिजन और काइट। तो हमारे पिजन और काइट ये दोनों के दोनों एवीज नाम की क्लास में आते हैं, जिसके अंदर सभी बर्ड्स को प्लेस किया जाता है। और ये फर्दर हमारे कॉर्डेटा फाइलम के अंडर आने वाली क्लास है। तो पिजन और काइट तो सेम क्लास के हो गए, सेम फाइलम के भी हो गए, लेकिन बैट जो हमें दिया हुआ है, हालाँकि ये कॉर्डेट तो है, लेकिन कॉर्डेट्स के अंडर बैट एक मैमल है, इसीलिए मैमेलिया क्लास में आ जाता है। तो इसीलिए फाइलम इनका सेम हो गया तीनों का, लेकिन बैट मैमल है और पिजन और काइट बर्ड्स हैं। इसके बाद में दिया हुआ है लॉबस्टर, स्पाइडर और श्रिम्प। तो हम देखते हैं कि ऑर्थ्रोपोडा हमारे एनिमल किंगडम का लार्जेस्ट फाइलम होता है, काफ़ी डाइवर्सिफाइड होता है, अलग अलग तरह की स्पीशीज़ हमें इसमें मिलती हैं, इसीलिए फर्दर कई ग्रुप्स में इसको हम डिवाइड करते हैं। इनमें से एक ग्रुप होता है क्रस्टेशिया नाम का, इसके मेंबर्स को क्रस्टेशियन कहते हैं, जिसमें क्रैब, लॉबस्टर, श्रिम्प, प्रॉन इस तरह के हमारे ऑर्थ्रोपोड्स आ जाते हैं। तो लॉबस्टर और श्रिम्प तो हमारे क्रस्टेशियन हो गए, जबकि स्पाइडर जो हमें दिया हुआ है ये हमारे ऑर्थ्रोपोडा फाइलम के अंदर ही एरेक्निडा नाम के ग्रुप के अंडर आ जाता है। तो ये तीनों ही हालाँकि अलग अलग ग्रुप्स में बिलोंग कर रहे हैं, लेकिन सेम फाइलम के हैं ऑर्थ्रोपोडा के, इसीलिए ये हमारा कॉम्बिनेशन सही हो जाएगा। आगे देखिए लिखा हुआ है ऑयस्टर, ऑटर, ऑक्टोपस। अगेन तीनों ही बिल्कुल अलग अलग हो गए। ऑयस्टर हमारा एक मोलस्क होता है जिसमें हमें शेल मिलता है, फिर ऑटर हमारा एक मैमल है और ऑक्टोपस अगेन मोलस्क हो जाता है।
तो करेक्ट कॉम्बिनेशन में से कौन सा हो जाएगा? हालाँकि हमारे बैट, पिजन और काइट ये तीनों भी कॉर्डेट्स हैं, कॉर्डेटा फाइलम में सेम फाइलम के अंडर बिलोंग करते हैं, लेकिन इतनी डाइवर्स क्लासेस हैं ये दोनों बर्ड्स की और मैमल्स की, कि इनको हम टेक्सोनॉमिकली करेक्ट सेट नहीं कह सकते। ऑप्शन सी सही कर देंगे यहाँ पर, क्योंकि सभी ऑर्थ्रोपोड्स में कई सारे कॉमन कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं। सभी के अंदर हमें काइटिन का बना हुआ एक्सोस्केलेटन इनकी बॉडी को प्रोटेक्ट करने के लिए मिलेगा। इसके बाद में सभी ऑर्थ्रोपोड्स अपनी बॉडी पे जॉइंटेड अपेंडेजेस बेयर करने के लिए जाने जाते हैं। तो भले ही हमारे लॉबस्टर और श्रिम्प स्पाइडर से दूसरे ग्रुप में बिलोंग करते हो, लेकिन सभी ये तीनों ही ऑर्थ्रोपॉड हैं, इसीलिए ऑप्शन सी हमारा करेक्ट मैच हो जाएगा।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।